Mumbai के Juhu Beach पर शाम पांच बजे पांच लोग समंदर में डूब गए। पांच लोगों में से एक का रेस्क्यू किया गया, उसे बचा लिया गया, जबकि चार लोग अब भी लापता हैं। समंदर में ऊंची लहरें उठ रही हैं, जिसके बाद सर्च ऑपरेशन में भी दिक्कतें आ रही हैं। डूबने वाले चारों बच्चे बताए जा रहे हैं, जिनकी उम्र करीब 12 से लेकर 15 साल के बीच है।
सोमवार शाम को मुंबई में दर्दनाक हादसा हुआ है। जुहू कोलीवाड़ा बीच में समंदर में पांच लोग डूब गए हैं। पांच में से अब तक एक को बचाया गया है, चार की तलाश अभी भी जारी है। मैं इस वक्त मौजूद हूं जुहू कोलीवाड़ा बीच पर और आप देख सकते हैं कि जो डूबे हैं चार लोग, उनके परिजन इस वक्त यहां पर मौजूद हैं। लाइफ गार्ड हो या फिर मुंबई पुलिस, फायर ब्रिगेड और की मदद से सर्च ऑपरेशन जो है वो चलाया जा रहा है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं इस समय लाइफ सेविंग गार्ड के जो जवान हैं वो यहाँ पर तैनात हैं, मुंबई पुलिस के अधिकारी मौजूद हैं और मुंबई फायर ब्रिगेड की टीम भी यहाँ पर मौजूद है। इसके अलावा जो डूबे चार चार लोग हैं जो उनके परिजन मौके पर आप देख सकते हैं इस वक्त मौजूद है। फिलहाल सर्च ऑपरेशन में दिक्कतें जो हैं वो आ रही हैं क्योंकि समंदर में ऊंची ऊंची लहरें जो है वो उठ रही है। आपको बताते चले कि ये सभी पांच लोग मुंबई के सांता क्रूज इलाके के रहने वाले बताए जा रहे हैं। शाम पाँच बजे के आसपास की ये घटना जो है वो बताई जा रही है। फिलहाल एक शख्स को बचाया गया है, अभी भी चार लोगों की तलाश जारी है। बता दें कि मुंबई और उसके आसपास के तटीय इलाकों में साइक्लोन बिपरजॉय का खतरा मंडरा रहा है। आने वाला बहत्तर घंटे काफ़ी अहम बताए जा रहे हैं मुंबई और उसके आसपास के तटीय इलाकों के लिए। यही वजह है कि प्रशासन की ओर से समुद्र के किनारे जाने पर लोगों की रोक जो है वो लगाई है, लेकिन बावजूद इसके शाम पाँच बजे के आसपास जुहू कोलीवाड़ा बीच पर पंद्रह से बीस लोग जो हैं पहुंचते हैं और ऊंची ऊंची लहरों के चपेट में आ गए हैं। फिलहाल ये जो चार लोग अभी भी मिसिंग है, जिनकी तलाश जारी है, उनकी उम्र बारह से पंद्रह साल के बीच की बताई जा रही है, यानी कि ये सभी बच्चे हैं। सर्च ऑपरेशन में काफ़ी दिक्कतें आ रही हैं क्योंकि समंदर में ऊंची ऊंची लहरें जो है वो उठ रही है। पिछले चार घंटे से ज़्यादा का वक्त बीत चुका है, अभी भी इनकी तलाश जारी है। कैमरामैन संजय के साथ राहुल पांडे, news 24 Mumbai.